Hi guys, welcome back. आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ज़्यादा स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 17.2 के नए अपडेट के Battery Test के बारे में। Complete Battery Test किया है मैंने अपने डिवाइस में इस नए अपडेट का, और साथ में आपको बताऊंगा कि कैसा आपको बैटरी बैकअप रिसीव होने वाला है इस नए अपडेट में, और ये अपडेट आपको इंस्टॉल करना चाहिए या नहीं। कंप्लीट डिटेल वीडियो होने वाली है, रिव्यू होने वाला है बैटरी का इस नए अपडेट के ऊपर। जो साइज़ इस अपडेट का मेरे को देखने को मिला मेरे डिवाइस पे 1.3 जी बी था इस अपडेट का। तो बात करते हैं सबसे पहले कि बैटरी हेल्थ कितनी है मेरे iphone की। तो करंटली मैं iphone 13 को यूज़ कर रहा हूँ, तो 96% आप देख सकते हो बैटरी हेल्थ है मेरे iphone 13 की। 96% के हिसाब से आपको कैसा बैटरी बैकअप रिसीव होने वाला है आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ से आप देख सकते हो बैटरी के ग्राफ में कि जैसे जैसे यहाँ पर मैं अपने डिवाइस को यूज़ कर रहा हूँ वहाँ पर आपको ये जो बैटरी का ग्राफ है काफ़ी नीचे जाता हुआ दिखाई देगा। मतलब कि यहाँ पर जहाँ पर कोई भी एक्टिविटी नहीं हुई है वहाँ पर अगर आप देखते हो कि बैटरी का ग्राफ बिल्कुल सीधा है, स्ट्रेट है, वहाँ पर कोई भी एक्टिविटी नहीं चल रही है, ना ही इंटरनेट कनेक्शन यहाँ पर काम कर रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जहाँ पर आपको कोई भी एक्टिविटी नहीं देख रही है, देखने को मिल रही है, वो है ओवरनाइट का बैटरी ग्राफ, जहाँ पर आपको स्ट्रेट लाइन देखने को मिल रही है। तो इस तरह से आपको काफ़ी बढ़िया बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा इस नए अपडेट में, जब आप कोई भी एक्टिविटी नहीं करते हो। जैसे जैसे आप अपने डिवाइस को यूज़ करते जाओगे ग्रेजुअली, तो आपके डिवाइस की जो बैटरी परसेंट है वो उसी हिसाब से गिरने लगेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर अपने डिवाइस को काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया है और यहाँ पर इसीलिए ये जो बैटरी का ग्राफ है नीचे की ओर जा रहा है। और यहाँ पर फिर से मैंने इसे चार्जिंग के ऊपर सेट किया है और 81% इसको 4 मिनट पहले मैंने इसको चार्ज किया है। तो इसके हिसाब से iphone 13 के ऊपर आप बिल्कुल भी battery drain इशू आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। और बैटरी का रिव्यू जो है वो इस नए अपडेट का iphone 13 के ऊपर वो काफ़ी बढ़िया चल रहा है। तो मैंने ऑलरेडी इसका एक रिव्यू किया है iPhone XR के ऊपर बैटरी का, तो उसमें भी मेरे को देखने को मिला जो iPhone XR है पुराने अपडेट्स के मुकाबले में उसका बैटरी बैकअप काफ़ी इम्प्रूव हुआ है, आप बोल सकते हो। बट यहाँ पर जब इसका जो रात के टाइम पे बैटरी ड्रेन होता है उस कंडीशन के ऊपर ये 10-15% बैटरी जो है वो ड्रेन कर देता है। इसीलिए इस अपडेट में मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि जिनके पास iPhone XR है वो सोच समझ के अपडेट करें, क्योंकि उसमें आपको इतना बढ़िया बैटरी बैकअप देखने को नहीं मिलेगा जितना कि आपको iphone 13 या 14 या 12 में देखने को मिलने वाला है। वो डिपेंड करता है आपके यूसेज के ऊपर, कैसे आप अपने डिवाइस को यूज़ करते हो, कैसा आपको बैटरी बैकअप जो है वो रिसीव होने वाला है। तो यह है कंप्लीट बैटरी का रिव्यू iOS 17.2 के इस नए लेटेस्ट अपडेट का। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो मिलते हैं गाइज अगली वीडियो में। So guys thanks for watching.